Hello everyone, welcome back to the ARYAN45 EDUCATION. आज हम लोग फैक्टर से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन जो है पढ़ने वाले हैं। ये क्वेश्चन ऑलरेडी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। पहला है 1800 के गुणनखंडों की संख्या। अगर मान लीजिए ये 18 होता तो आप लोग कैसे निकालते? एक से कटेगा, दो से कटेगा, तीन से कटेगा, छः से, नौ से और 18 से, यानी टोटल काउंट करेंगे तो टोटल छः गुणनखंड है। और आप लोग ऐसे भी निकाल सकते हैं, दो तिया छः तिका अट्ठारह, यानी दो के पावर एक, तीन के पावर दो है। तो आप लोगों को कुछ नहीं करना है, एक पावर में है तो एक प्लस एक, दो पावर में है तो दो प्लस एक, तो इस प्रकार भी आप लोगों का छः ही आएगा। ठीक है, तो जब भी आप लोगों को बड़ी बड़ी संख्या दी गई हो और उसमें आप लोगों को गुणनखंडों की संख्या निकालनी हो तो आप लोग जो है अभाज्य गुणनखंड की विधि जो है लगा सकते हैं। तो इसे लिख सकते हैं अट्ठारह गुणे सौ, तो ये आएगा दो के पावर एक, तीन का स्क्वायर, ये होता है पच्चीस चौका सौ, यानी दो के पावर दो, पाँच का स्क्वायर। तो कुल मिला जुला कर दो के पावर तीन, तीन का स्क्वायर, पाँच का स्क्वायर। तो आप लोगों को गुणनखंड की संख्या निकालनी है, यानी पावर में जो है एक ऐड कर देना है, ठीक है, और सभी का गुणा कर देना है। तो क्या आ जाएगा आपका चार गुणे तीन गुणे तीन, तो ये आ जाएगा आपका छत्तीस। बी वाला ऑप्शन आपका सही है। दूसरी सवाल है छत्तीस की सम गुणनखंडों की संख्या। तो आप लोगों को इस तरीके से नहीं निकालना है कि दो से कटेगी, चार से कटेगी, छः से कटेगी, नौ से कटेगी। तो नौ देखिए आपकी क्या है, विषम है, तो ये तो काउंट नहीं होगा। दो चार छः बारह से कटेगी, ठीक है। तो अगर आप लोग ध्यान देंगे दो चार छः बारह, ये ऐसी संख्याएँ हैं, सम संख्याएँ हैं। अब सम संख्याएँ तो आप लोग जानते हैं दो से तो कटेगी ही। तो एक काम करिए, छत्तीस में से जो है दो पहले ही कॉमन ले लीजिए। जब छत्तीस में से दो पहले ही बाहर कर लेंगे तो अंदर आपका क्या बचेगा, अट्ठारह। बस आप लोगों को अट्ठारह का गुणनखंड निकाल लेना है। अट्ठारह यानी दो तिया छः त्रिका अट्ठारह, दो के पावर वन, तीन के पावर दो, ठीक है। तो यहाँ पर एक है तो दो आ जाएगा, यहाँ पर दो है तो तीन आ जाएगा, तो दो तिया छः। तो इसके सम गुणनखंडों की संख्या जो है वो छः ही आएगी, ठीक है। आप लोग ऐसे भी देख सकते हैं, दो से कटेगा, चार से, छः से, बारह से कटेगा, अट्ठारह से और छत्तीस से। तो इस प्रकार भी आप लोगों को छः ही देखने को मिलेगी। तो आप लोगों को क्या करना है, जब भी आप लोगों को सम गुणनखंड पूछा जाए तो आप लोगों को दो पहले ही काम ले लेना है। तो ये आ जाएगा अट्ठारह। बस आप लोगों को अट्ठारह का निकाल लेना है, आप लोगों को उत्तर जो है आ जाएगा।
तीसरी सवाल है, यहाँ पे पूछा गया है कितने गुणनखंड विषम संख्याएँ हैं। जैसे दस है, अब इसमें कितने हैं जो विषम संख्याएँ हैं, तो दो गुणे पाँच होता है, तो एक ही विषम संख्या है, ठीक है। तो यही पूछा गया है कितने गुणनखंड विषम संख्या हैं। तो आप लोग जानते हैं अगर किसी भी विषम में अगर सम संख्या से यानी दो से गुणा हो जाए तो वो तो आपका इवन आ जाएगा, यानी यहाँ पे जो दो की पावर आठ है इसे तो आप लोग कैंसिल कर सकते हैं, बस पाँच के पावर तीन, तीन के पावर चार, कितने विषम आएंगे, यहाँ पे तीन है तो चार हो जाएगा, यहाँ पे चार है तो पाँच हो जाएगा, यानी चार पच्चीस बीस आपका उत्तर हो जाएगा। चौथी सवाल देखिए, अच्छी सवाल है, पूछा गया है कितने गुणनखंड साठ के गुणज हैं। साठ यानी साठ को आप लोग कैसे लिख सकते हैं, दो दूनी चार तिया बारह पच्चीस साठ, यानी दो के पावर दो, तीन के पावर एक, पाँच के पावर एक, यही है आपका साठ का गुणनखंड। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, दिया गया है दो के पावर आठ, तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए इसे लिख सकते हैं दो गुणे पाँच के पावर पाँच, यानी ये आएगा दो के पावर पाँच, पाँच के पावर पाँच, तो ये हो जाएगा दो के पावर आठ, तीन के पावर छः, पाँच के पावर चार, दो के पावर पाँच, पाँच के पावर पाँच, तो दो के पावर तेरह बनेगा, तीन के पावर छः, पाँच के पावर नौ, ठीक है, यही बनेगा। अब पूछा गया है साठ के कितने गुणनखंड हैं, यानी दो के पावर दो, तीन के पावर एक, पाँच के पावर एक, इसे कैंसिल करना है, यानी माइनस दो, यहाँ पे एक घटाएंगे, यहाँ पे एक घटाएंगे, तो ये आ जाएगा दो के पावर ग्यारह, तीन के पावर पाँच, पाँच के पावर आठ। तो आप, आप, अब आप लोग जानते हैं कैसे गुणनखंड निकालना है। तो जहाँ पे ग्यारह है वहाँ पे बारह हो जाएगा, यहाँ पे छः हो जाएगा, यहाँ पे नौ हो जाएगा। बारह छक्का बहत्तर, बहत्तर में नौ से जो है गुणा करेंगे, ठीक है, तो नौ दूनी अट्ठारह, लास्ट में आठ आ रहा है, तो यही आपका ऑप्शन आपका सही होगा। पांचवी सवाल है, पूछा गया है कितने गुणनखंड पूर्ण वर्ग हैं। तो इसमें जो है सभी को पूर्ण वर्ग बनाना पड़ेगा। जैसे दो के पावर आठ है, इसे क्या लिख सकते हैं, दो के पावर दो पावर चार लिख सकते हैं, तो दो के पावर दो यानी ये है चार का वर्गमूल हो जाएगा, ठीक है, पूर्ण वर्ग है। उसी प्रकार तीन के पावर छः है, ठीक है, तो तीन का स्क्वायर लिख सकते हैं, यहाँ पे तीन लिख सकते हैं, और पाँच के पावर पाँच है, पाँच का स्क्वायर। तो ध्यान से देखिएगा, पाँच के पावर पाँच जो दिया गया है, ठीक है, इसे लिख सकते हैं पाँच का स्क्वायर, यानी इसमें केवल पच्चीस का वर्गमूल ही आप लोगों को मिलेगा, ठीक है, तो यहाँ से मिलेगा, यहाँ से, यानी कह सकते हैं इसमें केवल पाँच का स्क्वायर ही आप लोगों को वर्गमूल मिलेगा, ठीक है। तो जैसे अगर पाँच के पावर आठ होता तो पाँच का स्क्वायर यहाँ पे चार लिख देते हैं, यानी पच्चीस के चार सेट मिलेंगे। लेकिन यहाँ पे पाँच के पावर पाँच है तो यहाँ पे एक ही मिलेगा, ठीक है।
अब क्या करना है, यहाँ पे चार है तो पाँच हो जाएगा, यहाँ पे तीन है तो चार, यहाँ पे एक है तो दो, पाँच चौका बीस, दूनी चालीस, दूसरा अपना आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, यदि y बराबर नौ के पावर सत्ताईस तो y के कितने धनात्मक गुणनखंड पूर्ण घनों से विभाज्य हैं? तो अब आप लोगों को पूर्ण घन बनाना पड़ेगा। तो नौ के पावर सत्ताईस है, ठीक है, तो सबसे पहले नौ को तीन का स्क्वायर लिख सकते हैं, सत्ताईस, तो तीन का स्क्वायर अभी ये पूर्ण वर्ग बना है, लेकिन आप लोगों को बनाना है पूर्ण घन। तीन के पावर तीन लिखेंगे तो यहाँ पे अट्ठारह लिखना पड़ेगा, क्योंकि सत्ताईस दूनी चौवन, अट्ठारह दूनी अट्ठारह तिया चौवन होता है, यानी तीन के पावर तीन और पावर अट्ठारह, तो कितने गुणनखंड बनेंगे, यहाँ पे अट्ठारह है, यानी अट्ठारह में एक जोड़ देंगे, उन्नीस आपका जो है उत्तर आ जाएगा। तीसरा वाला ऑप्शन आपका सही है। तो ये थे छह प्रश्न जो कि ऑलरेडी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करिएगा।